Hey everyone, welcome back to my kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं आलू की एक बहुत ही टेस्टी सूखी सब्जी बनाने की recipe, जिसे आज से पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी। आप एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके परिवार को बहुत। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक सूखा मसाला तैयार करेंगे। तो हम यहाँ पर कढ़ाई गरम करेंगे और फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे। फिर हम इसमें एक छोटे चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच काली मिर्च डालेंगे और इन सबको कुछ सेकंड के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए फिर हम इसे अलग निकाल कर इसे ठंडा कर लेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करेंगे। इसमें हम आधे चम्मच जीरा और आधे चम्मच सौंफ डालेंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। फिर हम इसमें साबुत छिला हुआ लहसुन डाल देंगे, साथ ही एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो तीन हरी मिर्च को चॉप करके डाल देंगे। साथ ही थोड़ा करी पत्ता और एक बड़े साइज का प्याज चॉप किया हुआ इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। जब प्याज में हल्का सा कलर आ जाए और ये अच्छे से भुन जाए तब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम आधे चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। इसके साथ ही हम एक बड़े साइज का कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। अब हम इन सबको थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेंगे और इसे पकाएंगे। जब टमाटर हल्के हल्के से सॉफ्ट होने लगे तब हम इसमें कटा हुआ आलू ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने आलूओं को मोटा मोटा लंबाई में काट लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं। तो आलूओं को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें एक छोटी चम्मच Chilli flax डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सबको मिक्स करके फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे ढककर आलू को अच्छे से पकने देंगे। जिन मसालों को हमने भून कर पीस के रखा है वो हम लास्ट में ऐड करेंगे। तो पहले हमें आलूओं को अच्छे से पका लेना है। तो उसके लिए हम इसे ढक देंगे और फ्लेम को एकदम मीडियम कर देंगे। इसे आप बीच-बीच में चेक करते रहें। ये आलू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटे बनते हैं। इसे आप दाल राइस या फिर पराठों के साथ सर्व करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। लेकिन ये recipe एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर इसे पकाते हुए हमें लगभग 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और एक बार हम आलूओं को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो आलू हैं वो लगभग 90% तक पक चुके हैं। तो अभी हमें इसे थोड़ा और पकाना है। तो यहाँ पर अब हम इसमें जो हमने मसाले को पीस के रखा था भुना हुआ, वो यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें बहुत ही थोड़ा सा Garam masala ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा पानी का हम इस पर छींटा लगाएंगे, जिससे जो आलू है वो नीचे तली में लगे नहीं और ये अच्छे से पक सके। तो बस हम हाथों में लगभग एक चम्मच पानी लेंगे और आलूओं के ऊपर हल्का हल्का सा इसे स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे जो आलू हैं वो अच्छे से पक जाएंगे और ये तली में ज़्यादा चिपकेंगे भी नहीं। फिर हम इसे ढक देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। तो यहाँ से चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और जो हमारे आलू हैं वो बनके तैयार हो चुके हैं। बस इसके ऊपर हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और फ्रेश नींबू का जूस डाल देंगे। अगर आपके पास नींबू का जूस नहीं हो तो यहाँ पर आमचूर पाउडर डालें, लेकिन नींबू के जूस से ये ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर हमारे जो Aloo ki sabzi है वो बनके तैयार हो चुकी है।
ये आलू की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप एक बार इस तरीके से आलू की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.